इस वीडियो में हम कक्षा 9 का पार्ठ 11 जिसका नाम है रचनाए को करेंगे और यह हमारा जो वीडियो है यह इस चैप्टर का परिचे यानि की इंट्रोडक्शन का वीडियो है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तो देखिए dear students हमारा class 9 का जो रचना का चैप्टर है यह 3 basic concepts पर depend करता है जो की हमारे 3 basic concepts यह है ठीक है यानि कि अगर आप इन 3 basic concepts को समझ गए तो आपका class 9 का रचना का जो चैप्टर है यह बहुत ही easy हो जाएगा तो इस वीडियो में हम इनी 3 basic concepts को समझेंगे तो देखिए पहला हमारा concept क्या है कि एक दिये गए रेखा खंड के लम समझ भाजग की रचना करना और दूसरा है एक दिये हुए कोण के समझ भाजग की रचना करना और तीसरा है परकार द्वारा कोणों की रचना करना जैसे कि 60 degree का cone 120 degree का cone इस तरह से यानि कि प्रकार द्वारा हम इन cone की रचना करना सीखेंगे तो देखिए dear students हमें रचना chapter को start करने के लिए हमारे पास कुछ geometry के basic instruments होना जरूरी है जैसे कि हमारे पास एक इस तरह का scale यानि की ruler होना चाहिए इसके अलावा हमारे पास एक प्रकार और एक pencil होना चाहिए और इसके अलावा हमें एक D यानि की protector के भी जोत पड़ेगी ठीक है तो इस तरह से हमें ये कुछ basic instruments की जोत पड़ती है रचना को करने के लिए इसके अलावा कुछ और भी geometric instrument होते हैं जिनका हमें बहुती कम use करना होता है तो देखिए सबसे पहले हम समझते हैं अपना पहला basic concepts जो की क्या है कि एक दिये गए रेखाखंड के लम सम्दिभाजक की रचना करना यानि की मान लीजिए कि आपके पास ये एक रेखाखंड द हमें इसका लम सम्दिभाजक खीचना है तो इसके लिए हमें एक परकार और एक pencil के जोड़त पड़ेगी तो इस तरह से ये जो हमारा रेखाखंड है हम क्या करेंगे कि ये हमारा A बिंदू है और ये B बिंदू है तो हम परकार को सबसे पहले B बिंदू उपर रखेंगे औ और जो हमारा ये रेखा है इसका आदे से ज़्यादा हम परकार को खोलेंगे इस तरह से ठीक है तो देख सकते हैं आप ये हमने आदे से ज़्यादा खोल लिया है परकार को अब हम एक उपर इस तरह से चाप लगाएंगे और एक इसी तरह से हम नीचे ऐसे लगा देंगे ब आपस में एक दूसरे को काटें तो इस तरह से आपस में यहां इस बिंदू पर और इस बिंदू पर काट रही है ठीक है अब हम क्या करेंगे कि इस केल की सहायता से जिस बिंदू पर यह दोनों जो चाप हैं यह काट रही है एक दूसरे को हम इस तरह से एक इसी बिंदू से ऐ यहां तक यह इतना और एक यहां से लेकर यहां तक यह इतना ठीक है तो इस तरह से यह हमारा AB रेखा को लम सम्दिभाजक करने के लिए एक रचना है यहां पर जो हमारा यह कोण है यह भी 90 डिगरी का बनता है यानि कि समकोण बनता है हमेशा यानि लम सम्दिभाजक होता है ठीक है तो इस तरह से हमने समझा कि एक दियेगे रेखाखन के लंब सम्धिभाजक की रचना हम किस परगार से करते हैं अब हम समझते हैं अपना दूसरा कॉंसेप्ट जो कि क्या है कि एक दिये हुए कोण के सम्धिभाजक की रचना करना तो DSOS अब हम समझते हैं कि एक दिहुए कौण के सम्दिभाजक की रचना किस परगार से की जाती है तो देखिए यह हमने यहाँ पर एक कौण बनाया है जो कि हमारा 80 डिगरी का कौण है जिसको हमने चांदे की सहायता से बनाया है हमें इसका सम्दिभाजक करना है यानि कि इस कौण का हमें दो बराबर हिस्सों में बाटना है जो कि हमारा 40-40 डिगरी का बनेगा क्योंकि यह हमारा 80 डिगरी का है तो देखिए हम इसको किस प्रकार से करते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यह जो हमारा यह बिंदू है इस पर हम प्रकार की नोक रखेंगे कुछ इस तरह से और जो यह हमारा रेखा है जिसे आप देख सकते हैं इससे होते हुए हम इस तरह से चाप लगाएंगे कुछ इ बिंदू पर टच हो रहा है यह हमने जो चाप लगाया है इस बिंदू पर हम परकार की नोग रखेंगे और यह हम क्या करेंगे कि इस बिंदू तक जहां पर यह वाला दूसरा जो रेखा है इस पर टच हो रहा है इस बिंदू से हलका सा कम यानि कि आदे से ज्यादा हम खोलें इस तरह से प्रकार को और एक यहां पर इस तरह से चाप लगाएंगे और सेम ऐसे हम अब इस बिंदू पर प्रकार की नोख रखेंगे इस तरह से और एक यहां से चाप लगाएंगे ताकि जो यह दोनों चाप हैं यह एक दूसरे को काटें अब जिस बिंदू पर यह काट रह गया कि जो ये 80 डिगरी का कौन है ये दो बराबर हिस्सों में बट गया एक तो हमारा ये इतना और एक ये इतना ठीक है ये दोनों कितने कितने डिगरी के हो जाएंगे 40-40 degree के क्योंकि ये पूरा हमारा 80 degree का कोण है ठीक है तो इस तरह से हमने ये समझा कि किस तरह से हम एक कोण के समधिभाजक की रचना करते हैं I hope आपको ये समझ में आ गया अब चलिए हम अपना तीसरा जो हमारा basic concept है उसकी तरफ बढ़ते हैं तो DSOS हमारा तीसरा basic concept है परकार द्वारा कोणों की रचना करना तो देखिए हमारे कुछ ऐसे विशेश कोण होते हैं जिनको हम परकार की सहायता से बना सकते हैं बिना चांदे का उप्योग किये जो कि हमारे कुछ कोण होते हैं तो देखिए यहां पर हम कुछ basic जो कोण होते हैं उनको बनाना सीखेंगे परकार की सहायता से सबसे पहले हम समझते हैं कि 60 डिगरी का कोण हम कैसे बनाएंगे तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे कि यहां पर हम scale की सहायता से सबसे पहले एक हम इस तरह से रेखा खीच लेंगे अपनी मर्जी से कितना भी बड़ा ठीक है यह हमने खीच लिया अब हम क्या करेंगे इसको नाम दे रेते हैं A बिंदू और इसको नाम दे रेते हैं B यानि यह हमारा A भी रेखा हो गया अब हम क्या करेंगे कि इस A बिंदू पर परकार की नोक रखेंगे परकार को कितना भी बड़ा खोल सकते हैं हमारी मर्जी है ये ठीक है लेकिन ज़्यादा बड़ा भी नहीं खोल ला है हम ए बिंदू पर परकार की नोग रखेंगे और इस तरह से चाप लगाएंगे ठीक है आप देख सकते हैं इस रेखा तक हम ऐसे चाप लगा देंगे कुछ इस तरह से ठीक है यह हमारा हो गया अब हम क्या करेंगे हमें 60 डिगरी का कोण बनाना है तो जो हमारा ये वाला बिंदू है जिस बिंदू पर ये जो चाप है ये टच हो रहा है ये हमारा वैसे 0 डि लगाया है ये वाला उतनी धूरी खुली रहनी देनी है इस परकार को इसको बड़ा छोटा नहीं करना है और इस तरह से आप जो ये पहला चाप लगाएंगे ये हमारा जो चाप है ये इस चाप को जिस बिंदू पर काट रहा है यहाँ पर काट रहा है जिसे आप देख सकते हैं इस बिंदू पर तो अब हम क्या करेंगे इसको इस ए बिंदू से मिलाते हुए इस तरह से हम एक रेख करी का कौ 가운데 के तरह से बनाएंगे अब एसे हमारा 120 डिगरी का قोंड जो है यह भी बहुत ही आसान है बना देखे यहां पर 70 डिगरी का बनाने के लिए छाप जिता हम क्या करेंगे कि इसी पर परकार की रखेंगे इस तरह से और एक और चाप लगा Clay देंगे इस वाले चाप के उपर, इसे हम क्या कहते हैं, दीरग चाप कहते हैं, यानि की मेजर आर्क कहते हैं, हम इसी पर, साठ डिगरी पर प्रकार की नुक रखे और इस तरह से चाप लगा देंगे, तो ये हमारा, एकसो बीगरी के ये पूरा korn बन जाएगा ठीक थे तो आशोप आपको समझ में आ गया कि 60 degree का κोन और 120 degree का कोण किस तरह से बनाया जाएगा ठीक है अब हम बात कर लेते हैं इसके अलावा कि 30 degree का कोण कैसे बनेगा यानि कि 30 degree का कोण आसान है इसको सबसे पहले हम बनाना सीख लेते हैं तो देखिए जो हमारा 30 डिगरी होता है ये 60 डिगरी का आदा होता है तो हम इसको बनाने के लिए क्या करेंगे कि जो हम ये 60 डिगरी का कोण बनाये थे यहां से लेकर यहां तक ये जो हमारा 60 डिगरी का कोण था हम इसी को सम्दिभाजित कर देंगे यानि कि इस से पहले वाले concept में हमने समझा था कि कौन को सम्दिभाज़क कैसे किया जाता है तो हम यहाँ पर 60 degree के कोन को सम्दिभाजित कर देंगे देखिए इसी में हम सीख लेते हैं यह हमने 60 degree तक परकार काख खोला और इसके हम आदेस ज़्यादा खोलेंगे इस तरह से ठीक है अब हम यहाँ पर इस तरह से एक चाप लगा देंगे और फिर 60 डिगरी पर प्रकार की नोक रखेंगे और इस तरह से चाप लगा देंगे ठीक है जिस बिंदू पर यह काट रहे हैं उससे होते हुए हम ए से होते हुए इस तरह से रेखा खिच देंगे ठीक है तो यह हमारा जो है यह 30 डिगरी का कौन बन जाएगा इस तरह क्या ठीक है तो यह हमने समझा कि 60 डिगरी का 120 डिगरी का और 30 डिगरी का कौन किस तरह से बनाया जाता है अब हम समझते हैं कि 45 डिगरी और 90 डिगरी का कुछ इस तरह का ठीक है इसका हम नाम दे सकते हैं कुछ भी जैसे की A B हमने नाम दे दिया अब हम क्या करेंगे कि सबसे पहले हम एक दीर्ग चाप लगाएंगे हम प्रकार को कितना भी बड़ा खोल सकते हैं हमारी मर्जी है यह अब हम A बिंदू पर प्रकार की नोक रखेंग और सबसे पहले इस तरह का हम एक चाप लगाएंगे दिर्ग चाप ठीक है कुछ इस तरह का ठीक है तो यह हमने यहाँ पर दिर्ग चाप लगा दिया अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जो हमारा 90 डिग्री का कौन होता है यह हमेंसा 60 डिग्री और 120 डिग्री के बीच में बनता है ठीक है तो यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि 60 डिग्री का एक हमें चाप लगाना होगा कैसे लगाते हैं जैसा हमने इस वाले रचना में किया था वैसे ही सबसे पहले हम इस बिंदू पर प्रकार की नोक रखेंगे और इस तरह से चाप लगाएंगे त सबसे पहले 60 डिगरी पर परगार की नोक रखेंगे और इस तरह से एक चाप लगा देंगे, ठीक है, इन दोनों 120 और 60 डिगरी के बीच में हमारा 90 डिगरी का बनेगा, अब हम यहां 120 डिगरी पर परगार की नोक रखेंगे, और इस तरह से एक अन्य चाप लगा देंगे, ठी तो ये हमारा जो है ये बन जाएगा 90 डिगरी का कौन ठीक है तो इस तरह से हमने यहाँ पर 90 डिगरी का कौन बना दिया अब हम बात करते हैं कि हमारा 45 डिगरी का कौन क्या से बनेगा तो देखिए हमारा 45 डिगरी जो होता है वो 90 का आदा होता है इसलिए हम क्या कर देंगे कि 90 degree का समदिभाजित कर देंगे तो देखिए 90 का समदिभाजित करने के लिए क्या करते हैं हम इस 90 degree तक के कौन के लिए हम आधिस ज्यादा परकार को खोलते हैं और इस तरह से एक चाप लगा देंगे 0 degree पर रखके फिर एक बार 90 डिगरी पर रखके इस तरह से चाप लगा देंगे आप जिस बिंदू पर काट रहे हैं एक दूसरे को उससे होते हुए और ए बिंदू से होते हुए हम इस तरह से दोनों को मिला देंगे ठीक है तो यह हमारा जो है जो आप देख सकते हैं यह बन जाएगा 45 डिगरी का कोण तो इस तरह से हमारा यह कुछ बेसिक कोण थे जो आपको बनाने आने चाहिए तो इस तरह से इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और पहली वाई वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पे आल वाले पे क्लिक कर लीजे ताकि नेक्स वीडियो जैसी अप्लोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और अपने दोस्तों के साथ भ आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं तो फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में नए प्रशने के साथ तब तक लिए अपने ध्यान रखें धन्यवाद